खूबसूरत दिखने का ख्वाब हर किसी का होता है। सुंदर चेहरा पाना और दिलकश नज़र आना अब हो जाएगा और भी आसान। देखिए मेरे साथ ब्यूटी केयर ब्यूटी टिप्स सिर्फ और सिर्फ बीबीएन चैनल पर। हेलो एवरीवन, मैं हूं आपकी होस्ट और दोस्त मनीषा। आप सभी का welcome है मेरे इस प्रोग्राम में ब्यूटी केयर ब्यूटी टिप्स। तो आज मैं बताने वाली हूं Types of Skin के बारे में। हमारी स्किन कौन सी है हमें कैसा पता चलेगी? बिना पता लगाए हम हमारी स्किन पर कोई प्रोडक्ट इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। तो मैं बताने वाली हूँ कि हमारी स्किन टाइप कैसे पता करें। अपनी स्किन का ख्याल रखने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है अपनी स्किन टाइप को समझना होता है। ज़्यादातर ऐसे बहुत से लोग हैं जो अपनी स्किन टाइप को बिना पहचाने प्रोडक्ट परचेस करते हैं। इससे पहले आप भी अपनी स्किन टाइप को पहचाने बिना स्किन केयर रूटीन के लिए कोई प्रोडक्ट खरीदने की सोच रहे हैं तो प्रोडक्ट खरीदने से पहले अपनी स्किन टाइप को पहचानने की कोशिश ज़रूर करें। स्किन टाइप पांच तरीके की होती हैं। First, combination skin, second, dry skin, third, oily skin, fourth, normal skin, fifth, sensitive skin. First, combination skin. आपके टी जोन, इसमें फोरहेड, नोज और चिन शामिल हैं। अगर टी जोन ऑयली हो और बाकी एरिया ड्राई हो तो ऐसी स्किन टाइप को कॉम्बिनेशन स्किन टाइप कहते हैं। ये अलग-अलग प्लेसेस पर ऑयली और ड्राई भी हो सकती है, लेकिन अगर आप अपने फेस पर अलग-अलग बनावट देख रहे हैं तो इसका मतलब आपकी कॉम्बिनेशन स्किन टाइप है। जब आप क्लेंजिंग करते हैं और आपके T zone fresh oil free feel करता है जबकि चिक्स एरिया ड्राई फील करता है तो आपकी स्किन कॉम्बिनेशन स्किन हो सकती है। कॉम्बिनेशन स्किन टाइप वालों को अक्सर टी जोन में मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत नहीं होती, जबकि चिक्स पर मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत है। ऐसा फील होता है क्योंकि चिक्स पर स्किन ड्राई होती है। ये सबसे कॉमन स्किन टाइप है, लेकिन इस स्किन टाइप की केयर करना बहुत मुश्किल होता है क्योंकि ये स्किन टाइप ऑयली और ड्राई स्किन से मिलकर बनी होती है। इसलिए मैक्सिमम लोग कंफ्यूज रहते हैं कि उन्हें किस टाइप के प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए। कॉम्बिनेशन स्किन टाइप लोगों को अलग-अलग एरिया पर अलग-अलग प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए। जैसे टी जोन पर अगर ऑयल है तो ऐसा प्रोडक्ट यूज़ करें जो ऑयल को कंट्रोल करे। ठीक उसी प्रकार अदर एरियाज जो ड्राई होते हैं उस एरिया को हाइड्रेट रखने वाले प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए।
Second, dry skin. अगर आपके फेस वॉश करने के बाद स्किन खिंची खिंची सी लगती है और शुष्क लगती है तो ठंड के मौसम में स्किन पर दरार पड़ जाते हैं, तो इस प्रकार की स्किन टाइप को ड्राई स्किन कहते हैं। क्लेंजिंग के बाद अगर आपकी स्किन खिंची हुई और डिहाइड्रेट फील करते हैं तो ये ड्राई स्किन के संकेत होते हैं। ड्राई स्किन वाले लोगों को हमेशा मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत होती है, क्योंकि मॉइस्चराइज़र ना लगाने पर स्किन खिंची खिंची सी महसूस होती है। ड्राई स्किन टाइप लोगों को अपनी स्किन में नमी बनाए रखने के लिए मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़रूरी होता है। अपनी स्किन को पोषण देने के लिए आपको किसी अच्छे लोशन का यूज़ करना चाहिए। स्पेशली विंटर में बहुत केयर करना चाहिए, क्योंकि शुष्क हवा की वजह से स्किन पर दरारें भी पड़ सकती हैं। पूरे दिन स्किन को हाइड्रेट रखें, ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिएं और नाइट में स्किन को मॉइस्चराइज़र लगाकर सोना ना भूलें। Third, oily skin. अगर आपके स्किन में बहुत ज़्यादा ऑयल निकलता है और आपको शाइनी फील होता है तो इस प्रकार की स्किन टाइप को ऑयली स्किन कहा जाता है। जब आप क्लेंजिंग करते हैं तो क्लेंजिंग के कुछ टाइम तक आपको ऑयल फ्री और फ्रेश फील होता है, लेकिन कुछ समय बाद फिर से ऑयल नज़र आने लगे तो समझ जाएं कि आपकी स्किन ऑयली स्किन है। ऑयली स्किन वाले लोगों को दिन में बहुत कम मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत होती है। ऑयली स्किन पर्याप्त तेल से अधिक तेल का उत्पादन करती है, इसलिए आपको ब्लैक हेड्स, पिंपल्स जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। इसीलिए ऑयली स्किन होने पर स्किन को अच्छे से साफ करें और ऐसा मॉइस्चराइज़र या लोशन का इस्तेमाल करें जो ऑयल फ्री हो। अगर आप अनजाने में ऐसे लोशन का यूज़ करते हैं तो आप अपनी स्किन को और ऑयल से जोड़ देंगे। Fourth, normal skin. अगर आपकी स्किन ना ऑयली है ना ड्राई है और ना ही सेंसिटिव है तो इस प्रकार की स्किन टाइप को नॉर्मल स्किन कहते हैं। क्लेंजिंग के बाद अगर आपकी skin clean and clear feel करते हैं और स्किन को बस थोड़े से मॉइस्चराइज़र की ज़रूरत होती है तो ऐसी स्किन नॉर्मल स्किन होती है। नॉर्मल स्किन वाले लोगों को पूरे दिन में मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि स्किन में ऑलरेडी नेचुरल ऑयल होता है जो स्किन में नमी बनाने का काम करता है। नॉर्मल स्किन ना तो ज़्यादा ऑयली होती है और ना ही ड्राई होती है। Fifth, sensitive skin. अगर आपको अपनी स्किन में इरिटेशन फील होती है या शुष्क और खुजली महसूस होती है तो इस प्रकार की स्किन टाइप को सेंसिटिव स्किन कहा जाता है।
अगर आप स्किन को नॉर्मल फेस वॉश करते हैं तो आपको क्लीन और थोड़ा ड्राई फील हो सकता है, लेकिन अगर क्लेंजर या कोई प्रोडक्ट यूज़ करने के बाद स्किन में जलन होती है तो ये कह सकते हैं कि प्रोडक्ट के यूज़ के लिए आपकी स्किन सेंसिटिव है। सेंसिटिव स्किन टाइप वाले लोगों पे कुछ हद तक मॉइस्चराइज़र लगाने की ज़रूरत होती है, लेकिन उन्हें सही मॉइस्चराइज़र ढूंढने में प्रॉब्लम होती है जिससे उनकी स्किन को कोई नुकसान ना हो। ये बहुत नाजुक स्किन टाइप होती है, इसीलिए इसका ख्याल रखने के लिए जब आप किसी प्रोडक्ट का यूज़ करें तो सबसे पहले प्रोडक्ट का टेस्ट कर लें। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि कौन सा प्रोडक्ट आपकी स्किन के लिए अच्छा है। हमेशा माइल्ड प्रोडक्ट का यूज़ करें और हर स्क्रब यूज़ करने से बचें। गुनगुने पानी से फेस वॉश करें। तो ये है स्किन टाइप्स और कैसे पता लगाएं कि हमारी स्किन कौन सी है। हमारा प्रोग्राम यही ख़त्म होता है। ऐसे ही ब्यूटी टिप्स के लिए देखते रहिए मेरा शो ब्यूटी केयर ब्यूटी टिप्स सिर्फ और सिर्फ BBN चैनल पर। और हाँ, लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। खूबसूरत दिखने का ख्वाब हर किसी का होता है। सुंदर चेहरा पाना और दिलकश नज़र आना अब हो जाएगा और भी आसान। देखिए मेरे साथ ब्यूटी केयर ब्यूटी टिप्स सिर्फ और सिर्फ BBN चैनल पर।